तो फ्रेंड्स, मैं हूं दीपक और स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है Frist in india, Bharat me pahla 2023। ठीक है, 2023 में अब तक जितने भी भारत में फर्स्ट, फर्स्ट घटनाएं हुई हैं या कोई नई चीज़ स्थापित हुई हैं या कोई नई घटना हुई है, उन सभी को आज वीडियो में डिस्कस करेंगे। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये टॉपिक एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चाहे आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप किसी भी एग्जाम के पेपर देने जाएं, इस टॉपिक से आपको 2 या 3 प्रश्न हमेशा देखने को मिलेंगे। तो चलिए बिना देर किए हुए वीडियो की शुरुआत करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, सा-, भारत की पहली सोलर सिटी कौन सी बनेगी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स। देखिए, भारत की पहली सोलर सिटी ये बनेगी, कहाँ बनेगी? सांची, मध्य प्रदेश में। डिस्कस करते हैं डिटेल में इसे। देखिए, मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित सांची नगर स्थित भारत की प्रथम सोलर सिटी बनने जा रही है। सांची जो है विश्व धरोहर स्मारक स्थल के कारण जानी जाती है। यहाँ सौर ऊर्जा से कुल 8 मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क कहाँ विकसित किया जा रहा है? सही उत्तर होगा जोगी घोपा, जो कि असम में है। देखिए, जोगी घोपा में भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क विकसित किया जा रहा है। इसे डिटेल में समझते हैं। देखिए, लॉजिस्टिक पार्क की बात की जाए तो लॉजिस्टिक पार्क से मतलब होता है कि लॉजिस्टिक पार्क खाद्य वस्तुओं को स्टोर करने का एक एडवांस सिस्टम है। इन पार्कों में कोल्ड स्टोरेज और दूसरी सुविधाएं होती हैं, जिनकी मदद से देश भर में लाए मालों को इसमें स्टोर किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गर्मियों में पानी की कमी की समस्या से निपटने के लिए जल बजट अपनाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? इस क्वेश्चन को एग्जाम के लिए डबल स्टार मार्क कीजिए फ्रेंड्स। यकीन मानिए ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में 100% पूछा जाएगा। सही उत्तर है केरल। देखिए, केरल में गर्मियों में पानी की कमी की समस्या से निपटने के लिए जल बजट अपनाने वाला ये केरल पहला राज्य बना है। डिटेल में समझते हैं इसे। यह जल बजट केरल राज्य को जल संसाधन की मांग और आपूर्ति का पता लगाने और उसके अनुसार विभाजित करने में मदद करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल साइट कहाँ स्थापित की जाएगी? सही उत्तर हो जाएगा गुजरात। गुजरात में भारत की पहली सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल साइट स्थापित की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, 4 रनवे वाला भारत का पहला हवाई अड्डा कौन सा बना है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सही उत्तर होगा इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो कि नई दिल्ली में है। इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा 4 रनवे वाला भारत का पहला हवाई अड्डा बन गया है। अगला सवाल, अदानी समूह ने भारत की पहली अंतर्राष्ट्रीय बिजली परियोजना जिसका नाम है ultra super critical thermal power plant कहाँ शुरू की है? सही उत्तर होगा गोड्डा में। झारखंड के गोड्डा में अडानी समूह ने भारत की पहली अंतर्राष्ट्रीय बिजली परियोजना ultra super critical thermal power plant की शुरुआत की है। डिटेल में समझते हैं इसे कि इस परियोजना में Bharat Bangladesh power development board के साथ हुए बिजली खरीद समझौते के तहत गोड्डा प्लांट जो है चौदह सौ छियानवे मेगावाट की आपूर्ति करेगा। अगला सवाल, इतिहास में पहली बार राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने देश के किस राज्य की विधानसभा को संबोधित किया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सही उत्तर होगा राजस्थान। देखिए राजस्थान की विधानसभा को पहली बार राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने संबोधित किया है। अगला सवाल है, भारत की पहली ई स्पोर्ट्स और ब्रेक डांस अकादमी कहाँ स्थापित की जाएगी? सही उत्तर होगा मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में भारत की पहली ई स्पोर्ट्स और ब्रेक डांस अकादमी स्थापित की जाएगी। अगला सवाल, भारत के पहले क्षेत्रीय कृत्रिम बुद्धिमत्ता एआई संचार एंकर लीसा को किस राज्य के निजी समाचार चैनल ने लॉन्च किया है? देखिए सही उत्तर होगा इस प्रश्न का उड़ीसा। देखिए उड़ीसा राज्य ने क्या किया है कि एक रोबोट लॉन्च किया है जिसका नाम लीसा है, ये समाचार एंकर है। अगला सवाल, रिश्वत विरोधी प्रबंधन प्रणाली सर्टिफिकेट प्राप्त करने वाला भारत का पहला केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र उद्यम कौन सा बना? सही उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न का ओएनजीसी। देखिए ओएनजीसी के बारे में बात करें तो ओएनजीसी का पूरा नाम होता है oil and natural gas corporation. इसकी स्थापना जो हुई थी फ्रेंड्स 14 अगस्त 1956 को हुई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। और वर्तमान में ओएनजीसी के जो अध्यक्ष हैं ये अरुण कुमार सिंह हैं। इसे भी ध्यान में रखिएगा, यहाँ से भी क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है। अगला प्रश्न, मजदूरों को कल्याण के लिए अंत्योदय श्रमिक सुरक्षा योजना करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा गुजरात। गुजरात जो है मजदूरों को कल्याण के लिए अंत्योदय श्रमिक सुरक्षा योजना लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। फ्रेंड्स, आप क्वेश्चन की लैंग्वेज और क्वेश्चन देखकर समझ गए होंगे कि हम, हमने आपके लिए ल-, बहुत ही टॉप और सिलेक्टेड क्वेश्चन लिए हैं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। जितने प्रश्न हैं फ्रेंड्स ये सभी सिलेक्टेड है और एग्जाम में इनकी आने की पूरी संभावना है। इस वीडियो में कुल 100 प्रश्न कराऊंगा, सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट है, वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा। अगला सवाल, संयुक्त राष्ट्र यूएन को 3 बार संबोधित करने वाली भारत की सबसे कम उम्र की महिला कौन बनी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो देखिए सही उत्तर होगा दीपिका देसवाल। दीपिका देसवाल जो हैं वे संयुक्त राष्ट्र को 3 बार संबोधित करने वाली सबसे कम उम्र की भारत की महिला बन गई हैं। अगला सवाल है, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने भारत के पहले सहकारी संचालित सैनिक स्कूल की आधारशिला कहाँ रखी? सही उत्तर होगा मेहसाणा। गुजरात के मेहसाणा में अमित शाह ने पहले सहकारी संचालित सैनिक स्कूल की आधारशिला रखी है। और नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंगल प्लास्टिक के रिसाइकलिंग करने पर ईआरपी क्रेडिट प्राप्त करने वाला भारत का पहला नगरीय निकाय कौन बनेगा? सही उत्तर होगा इंदौर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन कहाँ से यात्रा शुरू करेगी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और 100% ये आपके आगामी एग्जाम में ये सभी क्वेश्चन छपेंगे। सही उत्तर होगा इस प्रश्न का जींद। देखिए हरियाणा के जींद में भारत की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन जो है अपनी यात्रा की शुरुआत करेगी। इसे डिटेल में समझते हैं कि भारत में पहली हाइड्रोजन ईंधन से चलने वाली ट्रेन जो है जींद सोनीपत मार्ग पर संचालित होने वाली है। आपके एग्जाम में यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है फ्रेंड्स कि ये जो हाइड्रोजन से चलने वाली जो पहली ट्रेन है इसका मार्ग क्या रहेगा। ध्यान रखिएगा जींद और सोनीपत, इन दो जगहों के बीच में ये चलेगी। हाइड्रोजन ट्रेनें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को बिजली में परिवर्तित करने के लिए ईंधन कोशिकाओं का उपयोग करती है। अगला सवाल कि भारत के पहले वैदिक थीम पार्क वेदवन पार्क का उद्घाटन कहाँ किया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। सही उत्तर होगा इस प्रश्न का ऑप्शन है नोएडा में। देखिए उत्तर प्रदेश के नोएडा में भारत के पहले वैदिक थीम पार्क वेदवन पार्क का उद्घाटन किया गया। डिटेल में समझते हैं कि वेदवन पार्क का नाम जो है, यह पार्क आध्यात्मिकता, संस्कृति और प्रकृति का एक अनूठा मिश्रण है, जो चार वेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद की दुनिया में गहन अनुभव प्रदान करता है। अगला सवाल है हमारा कि भारतीय रेलवे द्वारा भारत का पहला केबल स्टे रेल ब्रिज कहाँ बनाया गया? सही उत्तर होगा इस प्रश्न का जम्मू कश्मीर में। देखिए जम्मू कश्मीर में इंडियन रेलवे द्वारा भारत का पहला केबल स्टे रेल ब्रिज बनाया गया है। अगला सवाल, स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक लाने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना? इसे आगामी एग्जाम के लिए डबल स्टार मार्क कीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। सही उत्तर होगा इस प्रश्न का राजस्थान। देखिए राजस्थान जो है स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक लाने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो की क्वालिटी और प्रश्न पसंद आ रहे हैं तो चैनल को जरूर लाइक और सब्सक्राइब करें। अगला सवाल, 100% रेल विद्युतीकरण पूरा करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना? सही उत्तर होगा हरियाणा। देखिए हरियाणा राज्य जो है वो 100% रेल विद्युतीकरण को पूरा कर चुका है। अगला सवाल, भारत की पहली समुद्र के नीचे सड़क सुरंग किस शहर में बनाई जाएगी? सही उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न का मुंबई में। आपने अखबार में पढ़ा होगा, ये चीज़ बहुत चर्चे में थी। देखिए मुंबई में भारत की पहली समुद्र के नीचे सड़क सुरंग जो है बनाने का काम चल रहा है।
अगला सवाल है कि चौबीस गुने सेवन स्वास्थ्य सेवाओं के लिए भारत का पहला टेलीमानस चैटबॉट कहाँ लॉन्च किया गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और देखिए फ्रेंड्स, इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। आप कोई भी एग्जाम उठा कर देख लीजिए, चाहे रेलवे ग्रुप डी का हो, चाहे रेलवे एनटीपीसी हो या स्टेट गवर्नमेंट का एग्जाम हो, इस तरह के प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं। देखिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा जम्मू कश्मीर। देखिए जम्मू कश्मीर जो है चौबीस गुने सात स्वास्थ्य सेवाओं के लिए भारत का पहला टेलीमानस चैटबॉट लॉन्च किया है। इसे डिटेल में समझते हैं। टेलीमानस का पूरा नाम क्या होगा? Tele mental health assistant and networking across state. यह पहल स्वास्थ्य परामर्शदाताओं, नैदानिक मनोवैज्ञानिकों और सलाहकारों के लिए 24 घंटे सेवाएं सुनिश्चित करेगी। अगला सवाल कि भारत के पहले स्वदेशी परमाणु रिएक्टर काकरापार परमाणु ऊर्जा परियोजना का संचालन किस राज्य में शुरू हुआ है? सही उत्तर होगा इस प्रश्न का गुजरात में। गुजरात में फ्रेंड्स इसकी शुरुआत की गई। अगला सवाल है कि भारत में पहली ड्रोन पुलिस यूनिट की शुरुआत किस शहर में की गई है? सही उत्तर होगा इस प्रश्न का, सही उत्तर हो जाएगा फ्रेंड्स इस प्रश्न का चेन्नई में। देखिए चेन्नई में भारत की पहली ड्रोन पुलिस यूनिट की शुरुआत की गई है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये नए क्वेश्चन है, ये पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में। अगला सवाल कि भारत की सबसे बड़ी निजी रेलवे कोच फैक्ट्री का उद्घाटन कहाँ किया गया? सही उत्तर होगा इस प्रश्न का कोडांगल। तेलंगाना के कोडांगल में रेलवे कोच की निजी फैक्ट्री का सबसे बड़ा उद्घाटन किया गया। अगला सवाल, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण जीएसआई ने एक सौ चौरासी मिलियन वर्ष पहले बने भारत के सबसे बड़े प्राकृतिक आर्क की खोज कहाँ की है? इसे आगामी एग्जाम के लिए डबल स्टार मार्क कीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सही उत्तर होगा इस प्रश्न का उड़ीसा के सुंदरगढ़ में। देखिए फ्रेंड्स, उड़ीसा के सुंदरगढ़ में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण जीएसआई ने एक सौ चौरासी मिलियन वर्ष पहले बने भारत के सबसे बड़े प्राकृतिक आर्क की खोज की है। अगला सवाल कि भारत के पहले कार्बन न्यूट्रल गांव के रूप में किस गांव को विकसित किया जाएगा? सही उत्तर होगा महाराष्ट्र के भिवंडी तालुका को। अगला सवाल है हमारा कि भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग सीसीआई की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसे रट लीजिएगा, आपके एग्जाम में प्रश्न छप सकता है। सही उत्तर होगा इस प्रश्न का रवनीत कौर। रवनीत कौर जो है भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग, जिसे हम सीसीआई के नाम से भी जानते हैं, इसकी पहली महिला अध्यक्ष बन गई है। देखिए सीसीआई के बारे में थोड़ा डिटेल में बात कर लें। सीसीआई का पूरा नाम होता है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। इसकी स्थापना हुई थी 14 अक्टूबर 2003 को और फ्रेंड्स सीसीआई का जो मुख्यालय है नई दिल्ली में है। अगला सवाल है हमारा कि भारत का पहला खुले में शौच मुक्त ओडीएफ प्लस जिला कौन सा बना? सही उत्तर होगा केरल का वायनाड। अगला सवाल है, अनाथ बच्चों के लिए भारत का पहला सरकारी मदर मिल्क बैंक किस राज्य में शुरू किया गया है? सही उत्तर हो जाएगा आपका उत्तराखंड में। अगला प्रश्न है, सार्वजनिक सेवाओं को पूरी तरह से ई गवर्नेंस प्लेटफॉर्म पर लाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना? तो ये बन गया है आपका केरल। केरल जो है सार्वजनिक सेवाओं को पूरी तरह से ई गवर्नेंस प्लेटफॉर्म पर लाने वाला भारत का पहला राज्य बना। अगला सवाल है कि भारत का पहला प्रधानमंत्री mega integrated textile region and apparel park, जिसे हम पीएम मित्रा पार्क से भी जानते हैं, इसे कहाँ स्थापित किया जाएगा? सही उत्तर होगा विरुधनगर। तमिलनाडु के विरुधनगर में पीएम मित्रा पार्क को स्थापित किया जाएगा। अगला सवाल है, भारतीय क्षेत्रीय नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम पर आधारित भारत के पहले हैंड हेल्ड नेविगेशन डिवाइस का अनावरण किसने किया? तो इसका अनावरण किया है आपके एलेना जियो सिस्टम्स ने। ऑप्शन बी सही उत्तर होगा। अगला सवाल है, किस राज्य सरकार ने भारत का पहला गर्भावस्था बाल ट्रैकिंग स्वास्थ्य सेवा प्रबंधन प्रणाली, जिसे पीसीटीएस बोलते हैं, मोबाइल मॉनिटरिंग ऐप को लॉन्च किया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सही उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न का राजस्थान। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह के जो प्रश्न होते हैं, यानी कोई राज्य अगर कोई मॉनिटरिंग ऐप लॉन्च करती है, कोई राज्य अगर टोल फ्री नंबर लॉन्च करता है, ये सब प्रश्न आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। यकीन मानिए, आप कोई भी एग्जाम उठा कर देख लीजिए, इस प्रश्न के तरह के प्रश्न हमेशा पूछे गए हैं। अगला सवाल, भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज पोत एमवी एक्सप्रेस ने चेन्नई से किस देश के बीच अपनी पहली क्रूज सेवा को प्रारंभ किया है? सही उत्तर होगा श्रीलंका से। इसे डिटेल में समझते हैं कि एमवी एक्सप्रेस श्रीलंका में तीन बंदरगाहों जिस जो हम्बनटोटा, त्रिकोमाली, कांकेसुरतुई का दौरा करेगी, जिसके बाद ये वापस चेन्नई लौट जाएगी। यहाँ से एक चीज़ आपको और सीखने को मिल गया कि अगर आपसे कोई पूछ दे कि श्रीलंका में, जैसे पूछ दे कि हम्बनटोटा बंदरगाह कहाँ है, तो श्रीलंका में, यानी आपको ये पता चला कि श्रीलंका में तीन बंदरगाह हैं, हम्बनटोटा, त्रिकोमाली और कांकेसुरतुई। अगला सवाल, भारत की पहली हरित विमान ईंधन उत्पादन इकाई कहाँ स्थापित की जाएगी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सही उत्तर होगा इसका हरियाणा के पानीपत में। अगला सवाल, तटीय पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए भारत का पहला मरीन कहाँ बनाया जाएगा? तो भारत का पहला मरीन ये बनाया जाएगा फ्रेंड्स कर्नाटक के बिदूर में। ऑप्शन है सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, सेमीकंडक्टर और डिस्प्ले बनाने के लिए भारत का पहला सेमीकंडक्टर संयंत्र कहाँ खुलेगा? तो भारत का पहला सेमीकंडक्टर संयंत्र ये खुलेगा आपके गुजरात के धोलेरा में। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न, सुशासन विनियमों को मंजूरी देने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया? तो इसे मंजूरी देने वाला भारत का पहला राज्य बना महाराष्ट्र।
अगला सवाल होगा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत की पहली जल मेट्रो परियोजना का अनावरण कहाँ किया है? इसे रट लीजिएगा, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। सही उत्तर होगा इस प्रश्न का केरल के कोच्चि में। फ्रेंड्स, केरल के कोच्चि में नरेंद्र मोदी ने भारत की पहली जल मेट्रो परियोजना का अनावरण किया है। अगला सवाल है कि भारत की पहली पॉड टैक्सी सेवा किस राज्य में शुरू की जाएगी? सही उत्तर होगा उत्तर प्रदेश में। अगला सवाल, आईफोन निर्माता कंपनी एप्पल इंक भारत में अपना पहला स्टोर एप्पल बीकेसी किस शहर में खोलेगी? तो फ्रेंड्स ये खोलेगी मुंबई में। ऑप्शन सी सही उत्तर होगा। अगला सवाल कि भारत की पहली सौर ऊर्जा संचालित पर्यटक नाव सूर्यांशु किस राज्य में लॉन्च हुई है? सही उत्तर होगा केरल में। अगला सवाल है कि भारत का पहला डिजिटल साइंस पार्क कहाँ स्थापित किया जाएगा? सही उत्तर हो जाएगा केरल में। देखिए केरल में ही आपका भारत का पहला डिजिटल साइंस पार्क को स्थापित किया जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत का पहला संविधान साक्षर जिला कौन सा बना? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो भारत का पहला संविधान साक्षर जिला बन गया केरल का कोल्लम। संविधान साक्षर से मतलब ये हुआ कि वहाँ को लोगों को संविधान के बारे में पूरी जानकारी दी गई। अगला सवाल, भारत का पहला थ्री डी मुद्रित डाकघर कहाँ खुलेगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो भारत का पहला थ्री डी मुद्रित डाकघर ये खुलेगा आपके बेंगलोर में। डिटेल में से समझते हैं कि इसका निर्माण जो है लॉर्सन एंड टुब्रो द्वारा किया जा रहा है, जो कि वर्तमान में भारत में निर्माण के लिए थ्री डी प्रिंटिंग तकनीक का उपयोग करने वाली एकमात्र कंपनी है ये। अगला सवाल है, दृष्टिबाधित लोगों के लिए दृष्टिहीनता नियंत्रण पॉलिसी लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया? सही उत्तर होगा राजस्थान। देखिए फ्रेंड्स, राजस्थान जो है ये दृष्टिबाधित लोगों के लिए दृष्टिहीनता नियंत्रण पॉलिसी लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बना। अगला सवाल, भारत में पहला चैट जीपीटी संचालित एआई चैटबॉट लेक्सी किस कंपनी ने लॉन्च किया? तो इसे लॉन्च किया है आपके वेलोसिटी ने। ऑप्शन बी सही उत्तर होगा। अगला सवाल, भारत की पहली सेमी हाई स्पीड क्षेत्रीय रेल सेवा का नाम बदलकर क्या हो गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। देखिए इसका नया नाम हो गया है आपका रैपिडेक्स। क्या हो गया है? रैपिडेक्स। अगला सवाल, हरित बॉन्ड जारी करने वाला भारत का पहला शहरी नगरीय निकाय कौन सा है? तो भारत का पहला शहरी निकाय ये बना है आपके इंदौर, जिसने हरित बॉन्ड को जारी किया है। अगला सवाल, भारत का पहला डाई स्काई रिजर्व कहाँ बनाया जाएगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो भारत का पहला डाई स्काई रिजर्व ये बनाया जाएगा आपके लद्दाख में। ऑप्शन सी सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न, सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने की दिशा में अपनी प्रगति को मापने वाला भारत का पहला शहर कौन सा बना? सही उत्तर होगा मध्य प्रदेश का भोपाल। ऑप्शन डी सही उत्तर होगा। अगला सवाल, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी मद्रास किस देश में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर स्थापित करेगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। देखिए, ये स्थापित करेगा तंजानिया में। तंजानिया में आईआईटी मद्रास जो है अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर स्थापित करने जा रहा है। अगला प्रश्न, भारत की पहली 7 किलोमीटर लंबी twin track under sea rail सुरंग का निर्माण कहाँ किया जाएगा? सही उत्तर होगा महाराष्ट्र के ठाणे में। देखिए, महाराष्ट्र के ठाणे में भारत की पहली 7 किलोमीटर लंबी twin track under sea rail सुरंग का निर्माण किया जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा कि जून 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस देश में कांग्रेस की संयुक्त बैठक को 2 बार संबोधित करने वाले पहले भारतीय प्रधानमंत्री बने? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। इस तरह के प्रश्न आपके एग्जाम में आते हैं, ध्यान रखिएगा। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा अमेरिका। अगला सवाल कि भारत की पहली नियो मेट्रो सेवा कहाँ शुरू की जाएगी? सही उत्तर होगा उत्तराखंड के देहरादून में। उत्तराखंड के देहरादून में भारत की पहली नियो मेट्रो सेवा शुरू की जाएगी। अगला सवाल, दिव्यांगों के लिए एक अलग विभाग स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना? सही उत्तर होगा इस प्रश्न का महाराष्ट्र। देखिए, महाराष्ट्र जो है दिव्यांगों के लिए एक अलग विभाग स्थापित करने वाला ये पहला राज्य बन गया है। आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स मैं एक बात बता दूं कि मेरे चैनल पर आपके चाहे कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हों, हर एग्जाम से रिलेटेड स्टडी मटेरियल उपलब्ध कराए जाते हैं। मैं कोई पीडीएफ वगैरह नहीं देता हूं, लेकिन हाँ, हर टॉपिक से मेरे चैनल पर आपको वीडियो मिलेगी। इसलिए आप किसी भी एग्जाम की अगर तैयारी करते हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगला सवाल, फाइव जी उपयोग मामलों की ज़मीनी स्तर पर तैनाती करने वाला भारत का पहला जिला कौन बना? देखिए, इसका सही उत्तर होगा मध्य प्रदेश का Vidisha. Option A, option A सही उत्तर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, मंदिर अनुष्ठान कर्तव्यों के लिए रोबोट हाथी को शामिल करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया? तो देखिए रोबोट हाथी को शामिल करने वाला पहला राज्य बना आपका केरल। ऑप्शन सी सही उत्तर होगा। अगला सवाल, मुक्त रीडिंग लाउंज वाला भारत का पहला हवाई अड्डा कौन सा बना है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। सही उत्तर होगा इस प्रश्न का लाल बहादुर शास्त्री हवाई अड्डा, जो कि वाराणसी में है। ये जो है मुक्त रीडिंग लाउंज वाला भारत का पहला हवाई अड्डा बन गया। अगला सवाल, सरकारी विभागों में 2030 तक 100% इलेक्ट्रिक वाहन को शामिल करने के लिए वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बनेगा? सही उत्तर होगा उत्तर प्रदेश। अगला सवाल कि भारत की पहली under water under water metro train का सफल ट्रायल किस शहर में किया गया? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए इसका ट्रायल किया गया है आपका कोलकाता में। डिटेल में इसे समझते हैं कि इस ट्रायल के दौरान मेट्रो रेल को हुगली नदी के नीचे 520 मीटर की टनल से संचालित किया गया। यह टनल जो है हुगली नदी के नीचे बना है। इस ट्रेन के शुरू होने के साथ ही हावड़ा मेट्रो स्टेशन भारत का सबसे गहरा मेट्रो स्टेशन लगभग 33 मीटर यह बन जाएगा। अगला सवाल, भारत में पहली बार किस खिलाड़ी के नाम पर किसी हॉकी स्टेडियम जो रायबरेली हॉकी स्टेडियम के नाम रखा जाएगा? देखिए जो रायबरेली में हॉकी स्टेडियम है ये किस खिलाड़ी के नाम से रखा जाएगा? तो ये रखा जाएगा आपके रानी रामपाल के नाम से, जो एक मशहूर भारतीय हॉकी खिलाड़ी है। डिटेल में समझते हैं कि सीमा सड़क संगठन बीआरओ ने उत्तराखंड के, देखिए एक्स्ट्रा पॉइंट यहाँ ले लिए हैं, हालांकि इस प्रश्न से रिलेटेड नहीं है। देखिए सीमा सड़क संगठन जो बीआरओ है ना, वो उत्तराखंड के चमोली जिला में भारत चीन सीमा पर बसे सीमांत गांव माड़ा के प्रवेश द्वार पर भारत का प्रथम गांव होने का साइन बोर्ड लगा दिया है, जिससे कि अब माड़ा देश का आखिरी नहीं बल्कि प्रथम गांव के रूप में जाना जाएगा। अगला प्रश्न, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण जीएसआई ने भारत के भारत में पहली बार लिथियम के भंडार की खोज कहाँ की? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। देखिए लिथियम के भंडार की ये खोज की गई आपके जम्मू कश्मीर के रियासी में। अगला सवाल, भारत का पहला हाइब्रिड साउंडिंग रॉकेट कहाँ से लॉन्च किया गया? सही उत्तर होगा तमिलनाडु के पट्टीपुलम से। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली इलेक्ट्रिक वातानुकूलित एसी डबल डेकर बस का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? तो इसका उद्घाटन किया गया आपके मुंबई में।
अगला सवाल है, केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने पहली मेथनॉल से चलने वाली बसों का अनावरण कहाँ किया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो देखिए, मेथनॉल से चलने वाली बसों का अनावरण किया गया है आपके बेंगलुरु में। और आपसे अगर ये पूछे किसने किया, तो याद रखिए केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने। अगला प्रश्न, सीवेज को साफ करने के लिए बांदीकुट नामक रोबोटिक स्कैवेंजर का उपयोग करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? सही उत्तर होगा केरल। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। आम जनता के लिए भारत का पहला और दुनिया का दूसरा इन्फेंट्री जिसे पैदल सेना म्यूजियम कहाँ खुला? तो ये खुला है आपके मध्य प्रदेश के महू में। नेक्स्ट, भारत का पहला बौद्ध विश्वविद्यालय धम्मदीपा अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध विश्वविद्यालय, जिसे शॉर्ट में कहा जाता है D D I B U, कहाँ बनाया जाएगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो इसे बनाया जाएगा आपके त्रिपुरा में। ऑप्शन बी सही उत्तर है। अगला सवाल, क्वांटम कंप्यूटिंग आधारित भारत का पहला टेलीकॉम नेटवर्क पचासी लिंक कहाँ शुरू किया गया है? तो ये शुरू किया गया है नई दिल्ली में। अगला, किस संस्थान के शोधकर्ताओं ने डेंगू बुखार के उपचार के लिए भारत की पहली एवं एकमात्र डीएनए वैक्सीन विकसित की है? वेरी वेरी इसे रट लीजिएगा, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने की प्रबल संभावना है। सही उत्तर होगा friends Indian National Centre for Biological Science, जो कि बेंगलुरु में है। इसने डेंगू बुखार के उपचार के लिए भारत की पहली और एकमात्र डीएनए वैक्सीन को विकसित किया है। अगला सवाल, रेशम उत्पादकों के लिए बीमा योजना शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना? तो भारत का पहला राज्य बना उत्तराखंड, जिसने रेशम उत्पादकों के लिए बीमा योजना को शुरू किया। अगला सवाल, डिजिटल तरीके से पूरी तरह अपनाने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन बन गया? सही उत्तर होगा जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर जो है डिजिटल तरीकों को पूरी तरह से अपनाने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। अगला प्रश्न, जम्मू कश्मीर में मेगा मॉल परियोजना शुरू करने वाली पहली विदेशी कंपनी कौन सी बनी? सही उत्तर होगा एमार, जो कि यूएई की कंपनी है। इसने जम्मू कश्मीर में मेगा मॉल परियोजना को शुरू किया है। अगला सवाल है, अपनी जेलों को मानवीकृत करने वाला भारत का पहला राज्य कौन है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो सही उत्तर होगा अरुणाचल प्रदेश। अगला, अपना जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना? सही उत्तर होगा इस प्रश्न का तमिलनाडु। तमिलनाडु ने अपना जला जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू किया है। अज्ञात शवों का डीएनए डेटाबेस बनाने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना? रट लीजिएगा इसे फ्रेंड्स, आगामी एग्जाम के लिए इसे डबल स्टार मार्क कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सही उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न का हिमाचल प्रदेश। देखिए, हिमाचल प्रदेश जो है अज्ञात शवों का डीएनए डेटाबेस बनाने वाला पहला राज्य बन गया है। इससे अगर मान के चलिए फायदा ये होगा कि अगर कोई भी अज्ञात शव मिलता है तो उसकी पहचान करने में इस डेटाबेस से सहायता मिलेगी। अगला सवाल, भारत में 1 लाख रुपए प्रति शेयर मार्क को छूने वाला पहला स्टॉक कौन बन गया? सही उत्तर होगा इस प्रश्न का एमआरएफ। एमआरएफ जो है भारत में 1 लाख प्रति स्टॉक मार्केट को छूने वाला पहला स्टॉक बना। अगला सवाल, भारत का पहला राष्ट्रीय मेट्रो रेल ज्ञान केंद्र, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये कहाँ बनाया जाएगा? सही उत्तर होगा दिल्ली में। देखिए, दिल्ली में भारत का पहला राष्ट्रीय मेट्रो रेल ज्ञान केंद्र को बनाया जाएगा। अगला सवाल है, भारत अपनी अपशिष्ट से हाइड्रोजन परियोजना कहाँ स्थापित करेगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सही उत्तर होगा महाराष्ट्र के पुणे में। फ्रेंड्स, महाराष्ट्र के पुणे में भारत अपनी अपशिष्ट से हाइड्रोजन परियोजना को स्थापित करेगा। अगला सवाल, भारतीय वायुसेना में लड़ाकू इकाई की कमान संभालने वाली पहली भारतीय महिला अधिकारी कौन बनी? डबल स्टार मार्क कीजिए इस आगामी एग्जाम के लिए। इस तरह के प्रश्न आपके एग्जाम में हमेशा पूछे जाते हैं। सही उत्तर होगा इस प्रश्न का शैलजा धामी। शैलजा धामी जो है भारतीय वायुसेना में लड़ाकू इकाई की कमान संभालने वाली पहली भारतीय महिला अधिकारी बन गई। अगला सवाल, 2024 तक भारत का पहला elevated 8 lane express control expressway कौन सा बनेगा? सही उत्तर हो जाएगा द्वारिका एक्सप्रेसवे। अगला सवाल है कि लोगों को सड़कों पर सुरक्षित चलने का अधिकार प्रदान करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना? सही उत्तर होगा पंजाब। पंजाब जो है अपने सड़कों पर सुरक्षित चलने का अधिकार प्रदान करने वाला भारत का पहला राज्य बना। आज की वीडियो का लास्ट प्रश्न, हिंदी भाषा में मेडिकल और इंजीनियरिंग कोर्स शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? सही उत्तर होगा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश जो है हिंदी भाषा में मेडिकल और इंजीनियरिंग कोर्स शुरू करने वाला पहला राज्य बना है। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और इस वीडियो का फीडबैक कमेंट बॉक्स में जरूर दें।